इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी।
Florafem Capsule एक प्री और प्रोबायोटिक फॉर्मुलेशन है जिसका उपयोग एंटीबायोटिक उपयोग से जुड़े दस्त को प्रबंधित करने के लिए किया जाता है। ये पेट फूलना और चिड़चिड़ा आंत्र सिंड्रोम, एक्जिमा, योनि खमीर संक्रमण, लैक्टोज असहिष्णुता और मूत्रपथ के संक्रमण जैसे आंत्र विकारों के लिए निर्धारित है। प्रोबायोटिक्स पाचन में सुधार, संक्रमण से लड़ने, प्रतिरक्षा को बढ़ावा देने, वजन घटाने को बढ़ावा देने और योनि स्वास्थ्य स्वच्छता बनाए रखने में मदद करते हैं। ये कैप्सूल आंत में अच्छे बैक्टीरिया या सामान्य माइक्रोबियल वनस्पतियों को बहाल करने में मदद करता है। ये लैक्टोज पाचन को भी सुविधाजनक बनाता है और लैक्टोज असहिष्णुता वाले लोगों में बहुत प्रभावी साबित हुआ है। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। एक, पाचन में सुधार करने में मदद करता है, पेट दर्द और ऐंठन का प्रबंधन करता है और संक्रमण से लड़ता है। दो, पाचन तंत्र को मजबूत करने और पोषक तत्वों के अवशोषण में सुधार करने में प्रभावी है। तीन, गैस को रोकने में उपयोगी और मल त्याग में सुधार लाता है। चार, पेट फूलना और चिड़चिड़ा आंत्र सिंड्रोम, सूजन, एक्जिमा, योनि खमीर संक्रमण, लैक्टोज असहिष्णुता और मूत्रपथ के संक्रमण सहित विकारों के लिए सहायक। पाँच, आंत में अच्छे बैक्टीरिया के सामान्य संतुलन और पीएच संतुलन को बनाए रखने में मदद करता है, जो आंत बैक्टीरिया की प्रतिरक्षा, वृद्धि और गुणन में सुधार करने में सहायता करता है। छह, ये खराब बैक्टीरिया के विकास को भी रोकता है और अच्छे बैक्टीरिया के विकास को बढ़ावा देता है। संक्रमण के बाद या एंटीबायोटिक दवाओं के उपयोग के बाद आंत में माइक्रोबियल वनस्पतियों को बनाए रखता है।
वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।